हेलो दोस्तों, welcome to movie night. आज हम 1979 में आई एक thriller film जिसका नाम escape from Alcatraz है, उसके बारे में जानेंगे। हम देखेंगे कि कैसे कुछ कैदी ऐसा कर जाते हैं जो आज तक वहाँ पे किसी ने नहीं किया। ऑल्सो ये एक ट्रू स्टोरी बेस्ड मूवी है। तो कहानी शुरू होती है 1960 में। फ्रैंक मॉरिस, जो एक बहुत ही स्मार्ट अपराधी था, जिसने पहले से कई बार जेल तोड़ के भाग चुका था एंड इस वजह से उसे इस बार मैक्सिमम सिक्योरिटी जेल में ले जाते हैं, जिसका नाम Alcatraz Island है, जहां सबको बाहरी दुनिया से काफी दूर रखा जाता है एंड उन्हें बाहरी दुनिया की खबर सिर्फ गार्ड से मिलती है एंड जहां इनमेट से मिलने के लिए उन्हें एफबीआई से परमिशन लेनी पड़ती है एंड हर सुबह प्रिजनर्स काउंट होता है। फ्रैंक के फर्स्ट ब्रेकफास्ट में वो लिटमस से दोस्ती करता है एंड वो ये भी देखता है कि एक बॉडी बिल्डर जैसा आदमी जिसका नाम वुल्फ है, वो कब से उसे गुस्से से देख रहा है। फ्रैंक को बाद में वार्डन के पास ले जाया जाता है नेम्स लिखने के लिए जो उससे मिलने वाले हैं। वहाँ फ्रैंक कहता है उसे कोई नहीं मिलने आने वाला बिकॉज फ्रैंक के ना कोई दोस्त है और ना ही उसकी कोई फैमिली है। वार्डन उसे जाने देता है बट वो उसे वार्निंग देता है कि आज तक Alcatraz से कोई नहीं भागा है। बट ये मुलाकात से फ्रैंक को एक फायदा होता है जहां वो वार्डन के रूम से एक नेल कटर चुरा लेता है एंड वो बाद में उसे बाइबल में छुपा देता है। थोड़े टाइम बाद जब वो शॉवर करने जाता है, वो फ्रैंक के पास आता है एंड वो उसे चेला बनने कहता है बट फ्रैंक ये एक्सेप्ट करने से रहा। सो फ्रैंक इस बात का जवाब एक फाइट से देता है एंड देन फ्रैंक को लाइब्रेरी में हेल्प करने भेज देते हैं जहां उसकी मुलाकात इंग्लिश से होती है जो एक ब्लैक मैन था एंड उसे टू लाइफ सेंटेंस दिया गया है क्योंकि लिए उसने 10 साल पहले दो आदमियों को मार दिया था सेल्फ डिफेंस में, बट जो आदमी मर गए थे वो एक वाइट मैन थे। सो उसकी बात को अनदेखा करते हुए इंग्लिश को टू लाइफ सेंटेंस दे दिया गया। एंड एज प्रिजनर्स को लाइब्रेरी में जाना अलाउ नहीं था, सो फ्रैंक की ड्यूटी थी कि वो आज कार्ट में बुक्स एंड मैगजीन लेके हर सेल में जाए जहां जिसको भी मैगजीन या बुक्स चाहिए वो ले सके। उसके ब्रेक टाइम में उसे डॉग मिलते हैं जो अपना टाइम पेंटिंग से स्पेंड करते हैं एंड वो उस चीज में काफी अच्छे थे। वो हर पेंटिंग में क्रिसेंटम फ्लावर यूज करते थे एंड वो बात करते हैं कि कैसे उन्हें चिंता है फ्रैंक के बारे में बिकॉज उसने वुल्फ से पंगे ले लिए हैं। थोड़ी देर बाद फ्रैंक इंग्लिश से मिलने जाता है जो फ्रैंक को prison की सारी डिटेल्स देता है एंड वो बताता है कि सेल से निकलना ही सबसे बड़ा टास्क है। एंड फिर वो कहता है कि अगर बाय चांस वो पकड़े भी गए तो उन्हें वहीं उन्हें गोली मार देंगे वॉच टावर से। एंड वो कहता है कि अगर वो बिल्डिंग से निकल भी गए Alcatraz Island के बाहर पानी इतना ठंडा है कि वो बाहर तैर के दूसरी ओर जाने पे ही उनकी पानी में मौत हो सकती है। कुछ दिन बाद लिटमस से बात करते हुए वो मेंशन करता है कि वेंटिलेशन शाफ्ट्स जो टॉप पे है वो उसे काम आ सकते हैं। तभी दोपहर को फ्रैंक जस्ट इन टाइम बचता है वुल्फ से जो उस पे नाइफ से हमला करता है। ये दोनों फाइट करते हैं जहां guards आके उन दोनों को अलग करते हैं एंड दोनों को होल में भेज दिया जाता है। एंड होल एक ऐसी जगह होती है जहाँ कोई भी ह्यूमन कांटेक्ट नहीं है एंड ना ही वहाँ लाइट आती है। एंड इसके बाद फ्रैंक जल्दी निकल जाता है बिकॉज़ वुल्फ ने उस पर पहले अटैक किया था। उस रात फ्रैंक को लिटमस का माउस मिलने आता है जो एक नोट लाया था जिस पे लिखा था वेलकम बैक. कुछ हफ़्ते ऐसे ही गुजर जाते हैं जहाँ फ्रैंक एक नया दोस्त बनाता है जो उसके बाजू के सेल में था, जिसका नाम चार्ली बट्स था। वो सारे प्रिजनर्स बाहर होते हैं, तब वार्डन सबके रूम चेक करता है जस्ट इन केस। वार्डन देखता है कि डॉग ने उसकी पेंटिंग बनाई थी एंड जो काफ़ी अच्छी थी, बट फिर भी वार्डन काफ़ी रूड एंड मीन था एंड इसलिए वो डॉग की पेंटिंग के प्रिविलेज ले लेता है। जब गार्ड डॉग की रिमेनिंग पेंटिंग के सामान लेने आते हैं, डॉग काफ़ी दुखी होता है। फ्रैंक को बाद में जॉब करने का मौका मिलता है जहाँ वो कारपेंटरी टीम ज्वाइन करता है। वहाँ एक दिन फ्रैंक देखता है कि डॉग कुछ ठीक नहीं नज़र आ रहे थे। फ्रैंक वार्डन को कहता है, बट वार्डन उसे जस्ट इग्नोर करता है। बाद में काम करते हुए डॉग अपनी उंगलियाँ काट देता है सो दैट उसको ट्रांसफ़र हो जाए। फ्रैंक को अपनी जेब से वही फ्लावर मिलता है जो डॉग हमेशा अपनी पेंटिंग्स में बनाया करते थे। ये देख के फ्रैंक को डॉग के लिए काफ़ी बुरा लगता है एंड वो डॉग की सारी उंगलियाँ बॉक्स में कलेक्ट करके गार्ड को देते हैं एंड कहता है कि ये भी उस रिपोर्ट में इंक्लूड करे। वार्डन देन फ्रैंक को बुलाता है पूछने के लिए कि क्या हुआ। सार्केस्टिकली फ्रैंक कहता है कि कोई अपनी अच्छी पेंटिंग दे के कि ऑफेंड कैसे हो सकता है। फ्रैंक को देन एंगलिन ब्रदर्स मिलते हैं जो फ्रैंक के तरह ही जेल से भागने में काफ़ी माहिर थे एंड इसी तरह फ्रैंक उनको जानता था। एक दोपहर फ्रैंक देखता है कि उसके सेल में जो मेटल ग्रिल है उसके आजू बाजू वॉल वीक हो गई है मॉइस्ट एयर के वजह से एंड वो नेल क्लिपर से उसे खोदना चालू करता है। विजिटर्स डे आता है जहाँ इंग्लिश को उसकी डॉटर मिलने आती है एंड वो कहती है कि वो अभी शादी कर रही है। चार्ली को उसकी वाइफ मिलने आती है जो कहती है कि तुम्हारी मॉम के पास अब कुछ ही महीने बाकी है। सो विजिटिंग टाइम खत्म होने पे चार्ली अपनी मॉम के बारे में सोच के वो काफ़ी दुखी होता है एंड वो डायरेक्ट फ्रैंक को कहता है कि अगर वो यहाँ से भागने वाले हैं तो उसे भी इंक्लूड करे। सो फ्रैंक एंगलिन ब्रदर्स के साथ चार्ली को डिनर के टाइम मिलने कहता है। डिनर पे फ्रैंक बताता है कि ग्रिल के आजू बाजू मॉइस्ट एयर के वजह से वहाँ की दीवार वीक हो गई है एंड वो अगर ट्राई करे तो वो उस दीवार के उस पार खोद के जा सकते हैं। बट वो फिर बात करते हैं कि अगर वो खोद भी दे तो इतने बड़े होल को वो छुपाएँगे कैसे। देन वो डिसाइड करते हैं कि मैगजीन से एड निकाल के वो वहाँ पे एक फेक ग्रिल बनाएँगे। फ्रैंक देन डिसाइड करता है कि वो प्रिजन बैंड ज्वाइन करेगा सो दैट वो इंस्ट्रूमेंट लेके उस होल को छुपा सके। वो कार्डबोर्ड से हेड बनाने का सोचते हैं and Anglin brother barber shop में काम करते थे, सो वहाँ से वो हेयर छुपा के लाएँगे एंड आगे वो रेन एंड सीमेंट चोरी करने का डिसाइड करते हैं, जिससे वो लाइफ बोट्स बना सके। बाहर निकलने का चांस काफ़ी कम था, बट वो सारे रेडी हो जाते हैं ये रिस्क लेने के लिए। फ्रैंक अब रोज दीवार खोदने पे काम करने लगता है, बट समय के साथ वो नेल क्लिपर से काम करना काफ़ी मुश्किल हो जा रहा था। एंड जब फ्रैंक दीवार खोदता है, तब चार्ली गार्ड पे नज़र रखता है सो दैट वो पकड़े ना जाए। नेक्स्ट डे मील टाइम पे फ्रैंक जानबूझ के अपनी स्पून गंदी करता है सो दैट वो दूसरी स्पून मांग सके। एंड जैसे ही वो दूसरी स्पून लेने जाता है, एंगलिन ब्रदर गार्ड से बात करने लगते हैं, जहाँ फ्रैंक एक के जगह दो स्पून ले लेता है। बाद में जब इंग्लिश आता है मैगजीन देने, फ्रैंक उससे पूछता है कि कोई तरीका है मेटल वेल्ड करने का सेल के अंदर, तो इंग्लिश कहता है कि वो उसे सिखा देगा। ऐसे ही काफ़ी दिन बीत जाते हैं, तब लिटमस पंद्रह डेजर्ट के बदले फ्रैंक को डाइम देता है। फ्रैंक वो डाइम यूज़ करता है स्पून एंड नेल क्लिपर को ज्वाइन करने के लिए, सो उसे एक ग्रिप मिल सके एंड वो जल्दी काम खत्म कर सके। वहाँ चार्ली की मदद से वो जल्दी बेड पे पहुँच जाता है जब भी गार्ड राउंड मारने आता है। ऐसे ही काफ़ी दिन बीत जाते हैं एंड उसने मोस्टली मेटल ग्रिल के आजू बाजू सारी कंक्रीट तोड़ दी थी एंड वो देखता है कि मेटल ग्रिल को निकालना काफ़ी मुश्किल था। नेक्स्ट टाइम वो जब कारपेंट्री शॉप में होता है, वो अपने लिए एक वेज बनाता है, बट वो सोचता है कि मेटल डिटेक्टर से वो बाहर कैसे निकालेगा। सो, जैसे ही वो मेटल डिटेक्टर पास करता है, फ्रैंक खुद ही वो वेज गार्ड को दे देता है, बट गार्ड को उस पर शक होता है, इसलिए वो उसको उसकी सारी जेबें चेक करता है, बट उसे वहाँ से कुछ नहीं मिलता। फ्रैंक सेल में जाता है एंड उसने सेकेंड वेज अपने शू में छुपा रखी थी एंड उस वेज की मदद से वो फाइनली ग्रिल तोड़ पाता है। कुछ महीने ऐसे बीत जाते हैं जहाँ चार्ली एंड एंगलिन ब्रदर्स ने भी कंक्रीट काफ़ी हद तक तोड़ लिया था। ऑल्सो वो डमीज बनाने पे लग जाते हैं। चार्ली पेंटिंग सेट मंगाता है एज न्यू हॉबी परस्यू करने के लिए, सो वो सारे डमीज को पेंट कर सके एंड कार्डबोर्ड से फेक मेटल ग्रिल बनाते हैं, सो किसी को शक ना हो। एंड जैसे ही फ्रैंक अपना डमी बना लेता है, वो दीवार के उस ओर जाता है जहाँ वो देखता है कि वहाँ एक यूटिलिटी कॉरिडोर था एंड वहाँ ऊपर एक वेंटिलेशन शाफ्ट था, बट वो सीलिंग काफ़ी ऊपर होती है एंड तभी हम देखते हैं कि गार्ड राउंड ले रहा था एंड पहली बार वो डमी की वजह से उसे शक नहीं होता, बट जैसे ही वो सेकेंड टाइम वहाँ से जाता है, वो देखता है कि फ्रैंक ने अभी तक कोई मूवमेंट नहीं की। एंड थिंग्स वियर्ड तब होते हैं जब गार्ड अपना बेटॉन बाय मिस्टेक गिरा देता है, बट उसकी आवाज़ से भी फ्रैंक हिलता नहीं है। गार्ड थोड़ा आगे आता है उसे हाथ लगाने के लिए, बट लकीली फ्रैंक तब तक डमी के जगह खुद आ जाता है। नेक्स्ट डे वो अपने दोस्तों को उस ओर जाके उसने क्या देखा वो बताता है। फ्रैंक सबकी प्रोग्रेस के बारे में पूछता है, जहाँ अलाइन ब्रदर्स ने मोस्टली कंप्लीट कर लिया था, बट चार्ली थोड़ा पीछे पड़ रहा था। लेटर उस रात Align brother and Frank utility corridor में मिलते हैं, जहाँ वो रेनकोट छुपाते हैं। अलाइन ब्रदर्स की मदद से फ्रैंक ऊपर वेंटिलेशन शाफ्ट चेक करता है एंड वो देखता है कि वेंटिलेशन शाफ्ट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है एंड उसे तोड़ने के लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग टूल्स चाहिए होंगे। एंड वो बाजू में देखता है कि वहाँ एक इलेक्ट्रिकल आउटलेट भी वॉल पे है। नेक्स्ट टाइम जब वो बैंड प्रैक्टिस करते हैं, फ्रैंक लिटमस से एक एक्स्ट्रा एक्सटेंशन कॉर्ड माँगता है एंड एक ड्रिल माँगता है बट अगर लिटमस पकड़ा गया तो वो काफ़ी लंबे समय तक होल में भेजा जा सकता है। बट लिटमस मान जाता है इस दी पे कि अब से फ्रैंक के सारे डेजर्ट उसके होंगे। फ्रैंक एक स्मॉल डेस्क फ़ैन भी चुरा लेता है, जहाँ वो गार्ड को ट्रिक करते हैं जब गार्ड चार्ली का केस चेक कर रहा था। अब जब फ्रैंक के पास सारे टूल्स हो जाते हैं इंक्लूडिंग पेन लाइट जो उन्होंने डॉग से चुराई थी, फ्रैंक एंड अलाइन ब्रदर्स एक यूटिलिटी कॉरिडोर जाते हैं जहाँ पे वो पाइप तोड़ देते हैं जो शाफ्ट को सपोर्ट कर रही थी। देन फ्रैंक अंदर जाता है ड्रिल यूज़ करके जो उसने लिटमस से सीखी थी। ऐसे ही और काफ़ी महीने बीत गए थे फ्रैंक को यहाँ आए हुए एंड अब वो यहाँ से भागने के लिए भी रेडी थे। चार्ली काफ़ी वरीड होता है बिकॉज़ उसकी फेक ग्रिल बार बार गिर जाती है। बट जॉन कहता है कि उसकी राफ्ट नेक्स्ट ट्यूसडे तक रेडी हो जाएगी तो वो ट्यूसडे रात को ही निकल जाएँगे। ऐसे ही ब्रेकफास्ट पे फ्रैंक वो क्रिसेंटम फ्लावर निकालता है जो डॉग ने उससे कहा था पानी देने के लिए। लिटमस वो फ्लावर देख के काफ़ी खुश होता है बिकॉज़ ये flower plant Litmus and Doc ने साथ में लगाया था। बट वार्डन जैसे ही वो फ्लावर देखता है, उसे वो पेंटिंग वाला इंसिडेंट याद आता है एंड वो इस वजह से ये बात का डिफरेंट रिएक्शन देता है। वो फिर फ्लावर को क्रश कर देता है एंड ये देख के लिटमस को बहुत बुरा लगता है एंड वो वार्डन पे जंप करने जाता है, जहाँ उसे फिर हार्ट अटैक आता है एंड उसकी वहीं डेथ हो जाती है। ये इंसिडेंट के बाद वार्डन को फ्रैंक पे शक होता है एंड वो उसकी सेल इंस्पेक्शन का ऑर्डर्स देता है, जहाँ उनको कुछ अनयूजुअल नहीं मिलता बिकॉज़ वो फेक ग्रिल के वजह से। बट स्टिल वार्डन फ्रैंक का सेल चेंज करने के ऑर्डर्स देता है बट एज पेपर वर्क को कुछ दिन लग सकते हैं सो फ्रैंक का ट्रांसफ़र ट्यूसडे मॉर्निंग को होगा। नेक्स्ट डे ग्रुप को पता चलता है कि वुल्फ होल से बाहर आ गया है एंड वो देखते हैं कि वुल्फ डायरेक्टली फ्रैंक के पास आता है एंड वो कहता है जैसे ही उसे मौका मिलता है वो फ्रैंक को मार देगा। सो ग्रुप डिसाइड करते हैं कि वो आज रात को ही भागेंगे ट्यूसडे रात की जगह। वुल्फ दोपहर में फ्रैंक को मारने आता है बट लकीली इंग्लिश उसे बातों में दूसरी ओर ले जाता है। रात होती है and Frank and Aline's brother guard को ट्रिक करते हैं अपने डमी से एंड यूटिलिटी कॉरिडोर में पहुँच जाते हैं। एंड वहीं दूसरी ओर चार्ली डर के सेल में ही रोने लगता है। वहाँ वो राफ लिटमस का माउस लेके तीनों वेंटिलेशन शाफ्ट पे चढ़ते हैं एंड रूफ पे पहुँच जाते हैं, जहाँ वो धीरे धीरे करके पाइपलाइन से नीचे आते हैं फेंस तक लाइट हाउस की लाइट से बचते हुए। एंड तभी चार्ली अपना माइंड चेंज करता है एंड वो होल के उस तरफ़ जाता है, पर वो देखता है कि वेंटिलेशन शाफ्ट काफ़ी ऊपर है एंड इस बार उसके दोस्त भी नहीं थे उसे ऊपर की ओर खींचने के लिए। एंड इससे दुखी होके वो वापस अपने सेल में आ जाता है एंड वो पूरी रात अफसोस करता है उसकी मिस्ड अपॉर्चुनिटी पे। वहाँ Frank and Aline brothers wired fence के ऊपर जंप करते हैं इस तरह से कि किसी को हर्ट ना हो। एंड अब वो ऑफिशियली बिल्डिंग के बाहर आ गए थे। देन वो राफ्ट के साथ ही तीनों पानी में कूद जाते हैं एंड राफ्ट को पकड़ स्विम करते हैं अपनी फ्रीडम की ओर। नेक्स्ट सुबह जब रोज की तरह prison काउंट होता है, तब गार्ड को पता चलता है कल रात का इंसिडेंट एंड वो फिर जल्दी से सर्च ऑपरेशन स्टार्ट करता है, जहाँ उन्हें पानी में वो प्रिजनर्स की पर्सनल आइटम्स मिलती है एंड वो ये देख के सोचते हैं कि ये चीज़ें ऐसी है जो वो कभी छोड़ के नहीं जा सकते, जिससे वो अनुमान लगाते हैं कि प्रिजनर्स की डेथ हो गई है। बट आगे ही एक रॉक पे वो क्रिसेंटम फ्लावर था जो वार्डन को मिलता है। बट आइलैंड ऐसा टाइप नहीं था कि जहाँ पे ये फूल खिल सके। सो वार्डन समझ जाता है कि ये फ्रैंक ने एक मैसेज की तरह वो फ्लावर वहाँ पे छोड़ा था। एंड देन लास्ट में हमें बताया जाता है कि वो फ्यूजिटिव्स की बॉडी कभी नहीं मिली एंड उसके एक साल बाद Alcatraz जेल भी बंद कर दिया गया था। एंड यहाँ पे हमारी मूवी खत्म होती है।